subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ lauki chana ki mix sabji की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं लौकी और चना की मिक्स सब्जी को बनाना।
lauki और चना की मिक्स सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक केजी लौकी को छीलकर उसे इस तरह से बारीक काट लिया है। 150 ग्राम हमने चना ले रखा है। चने को हमने ओवरनाइट के लिए भिगो दिया था। चना अच्छे से फूल गया है। चार रफली चौक की हुए टमाटर ले रखे हैं। टमाटर को हम बहुत बारीक नहीं काटेंगे, हम मोटा ही काटेंगे। दो बारीक कटी प्याज ले रखे हैं, कुछ लहसुन की कलियाँ और तीन बारीक कटी हरी मिर्च। इतनी सामग्री हमें चाहिए। बाकी के जो मसाले लगेंगे मैं आपको आगे बताऊंगी। सब्जी को बनाना शुरू करते हैं हम। लौकी की सब्जी को आज हम बनाएंगे कुकर में। कुकर को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। कुकर गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे फाइव टेबल स्पून के लगभग सरसों का तेल। आप कोई भी तेल यूज कर सकते हैं सब्जी को बनाने के लिए जो आप खाते हो। तेल को अभी हम गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डाल दे रहे हैं वन टेबल स्पून जीरा। जीरे को अभी हम चटकने देंगे। जीरा हो चुका है। अब इसमें हम डाल दे रहे हैं बारीक कटे प्याज, लहसुन, मिर्च। प्याज और लहसुन को हमने कुकर में डाल दिया है। मिला देंगे चलाते हुए। इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक करेंगे। इसके बाद फिर इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च को। हरी मिर्च को हमने पहले नहीं डाला है, नहीं तो ये जल जाएगी। हरी मिर्च को भी हमने डाल दिया है क्योंकि प्याज हल्के से कुक हो चुके हैं। मिला देंगे हरी मिर्च को भी। प्याज, लहसुन और हरी मिर्च अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं one tablespoon turmeric powder यानी हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून नमक। नमक आपके स्वादानुसार रहेगा। वन टेबल स्पून इसमें जाएगा होममेड गरम मसाला। इसमें धनिया पाउडर भी मिक्स है। मिला देंगे चलाते हुए। मसालों को हमने प्याज के साथ में अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा पानी। अब हम पानी को मसालों के साथ में अच्छे से पकाएंगे जब तक इसमें से तेल रिलीज होना शुरू नहीं हो जाता है। मसालों को हमने अच्छे से पका लिया है। अब इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं लौकी को। लौकी को डालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे चने को। अब हम इसमें चना भी डाल दे रहे हैं। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आप वही जीरे वाली लौकी की सब्ज़ी खाकर बोर हो गए हैं तो आप इस तरह से लौकी और चना की मिक्स सब्ज़ी बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है। टमाटर को भी हमने डाल दिया है। मिला देंगे चलाते हुए अच्छे से सारी चीज़ों को।
सब्जी को हमने मसालों के साथ में अच्छे से मिला लिया है और इसे चार मिनट तक अच्छे से भून भी लिया है मसालों के साथ में। अब हम ढक्कन को लगाकर रख देते हैं इसको हाई फ्लेम पर तीन विसल आने तक पकने के लिए। फिर इसे हम लो फ्लेम पर कुक करेंगे पाँच मिनट तक। कुकर में तीन विसल हो चुकी हैं। अब हम गैस की फ्लेम को हम लो पे कर दे रहे हैं। सब्जी को लो फ्लेम पर पकाते हुए मुझे पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस को ऑफ कर दे रहे हैं और कुकर की स्टीम को निकलने देते हैं। कुकर की स्टीम निकल चुकी है। अब हम ढक्कन को खोलकर सब्जी को चेक कर लेते हैं, सब्जी पकी है या नहीं। सब्जी देखिए हमारी पक चुकी है बहुत अच्छे से। सब्जी को हम मिला देंगे चलाते हुए और इसे हम एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। सब्जी को हमने इस छोटी कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसको हम गार्निश कर दे रहे हैं। तो गार्निशिंग के लिए हमने यहाँ पर लिया है थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया से इसको हम गार्निश कर देंगे अच्छे से। लौकी और चना की मिक्स सब्जी तैयार है खाने के लिए। आप इसे रोटी के साथ में या फिर प्लेन राइस के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है।
लौकी और चना की मिक्स सब्जी का ये वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। साथ ही मेरे second channel Prayag street food को भी सब्सक्राइब करिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you.